समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के रामचरितमानस को लेकर दिए गए बयान पर लगातार टिप्पणियां की जा रही हैं। प्रयागराज पहुंचे bageshwar dham वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री ने स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर तल्ख टिप्पणी की है। स्वामी प्रसाद मौर्य के रामचरितमानस पर दिए गए विवादित बयान पर bageshwar dham वाले धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा, ऐसे लोग कैंसर का रोग हैं, उन्हें भारत में रहने का अधिकार नहीं है। दरअसल गंगा स्नान के बाद उन्होंने मीडिया के कुछ सवालों के जवाब में यह टिप्पणी की है। धीरेन्द्र शास्त्री का प्रयागराज पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया है। शास्त्री अपने एक दिवसीय कार्यक्रम में भाग लेने प्रयागराज पहुंचे थे। रामचरितमानस को लेकर जारी विवाद के बीच धीरेन्द्र शास्त्री ने स्वामी प्रसाद मौर्य की तुलना कैंसर से की है। हालांकि शास्त्री पर खुद अंधविश्वास फैलाने के आरोप लग रहे हैं। कई संतों ने भी शास्त्री के दावों पर आपत्ति जताई है और उन्हें चैलेंज किया है। लेकिन इन सब के बीच धीरेन्द्र शास्त्री की लोकप्रियता पर कोई फर्क नहीं पड़ा है। प्रयागराज के मेजा स्थित धीरेन्द्र शास्त्री के divya darbar में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए थे। भीड़ का आलम यह था कि लोग सुरक्षा नियमों को तोड़कर धीरेन्द्र शास्त्री की एक नजर के लिए उत्सुक दिख रहे थे। धीरेन्द्र शास्त्री ने प्रयागराज में संतों से हिंदू राष्ट्र को लेकर समर्थन भी मांगा है। सोशल मीडिया पर वायरल धीरेन्द्र शास्त्री बोलने का बेढंगा अंदाज लोगों को अपना दीवाना बना रहा है। सोशल मीडिया पर बड़ी संख्या में धीरेन्द्र शास्त्री के समर्थक हैं, जो सोशल मीडिया पर शास्त्री के ऊपर लग रहे आरोपों पर सफाई देते दिखते हैं।